हाई क्यों आती है गुटने से कट-कट की अवाज और घर बैठे कैसे ठीक करें नमस्कार आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे किन-किन कारणों के वज़े से आपके गुटने से कट-कट की अवाज यानि की पॉपिंग साउंड आता है और घर बैठे किन-किन चीजों को फ तैक भी आपकी माशपीशों की कंजोरी या इंबैलेंस की वज़े से भी आपके गुटने से कट-कट कि आवाज आ सकती है तो ध्यान रखें कि आपको एक्ससाइजिस पर कि मास्पेश जरूर ध्यान दे उसकी स्फेंद सब्सकूय दूसरा अवाज आने का ligament injury आपके गुटने में ACL, PCL, MCL, LCL के नाम की जो ligament होती हैं, जो मौजूत होती हैं, उनकी injury के वज़े से भी आपको जो है instability आ सकती है, instability आने की वज़ेसे आपका गुटना आगे पीछे भागने लगता और जिसकी वज़े से भी सापके कुटने से कड़ की आवाज आ सकती है अगर लो ग्रेड का ग्रेड़ वान ग्रेड़ टू से आन्याय Såji आप एक्सराइबे करके आपनी जो दिक्कते हैं लिगामेंट की वज़े से जो आपको नीप ऑर हाहा है popping sound आ रहा है कट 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 की आवाज आ रही है यह सीडिया चड़ने में उतरने में चलने में कोई भी activity में आपको discomfort आ रहा है तो आप अपनी quarts की और glutes की mass spatial की strengthening पर focus करके आप pain से और discomfort से आपको relief आ सकता है तीसरा कारण है आपका meniscus injury, meniscus injury की वज़े से भी आपकी गुटने से कट कट की आवाज आ सकती है meniscus जो आपके femur और tibia bone के बीच में मौजूद होता है जो एक shock absorber यानि की जिसे हम force absorber के नाम से भी बोलते है force absorber की तरीके से काम करता है जिसे हम गुटने की गद्दी भी कहते हैं कई बार meniscus injury के कारण भी जो है आपकी घुटने से कट कट की आवाज आ सकती है जब आपकी meniscus injury होती है तो आपका जो bone है घुटने हड़ी के उपर जो आपकी meniscus मजूद होता है कई बार उसकी injury के कारण आपकी जो bone है आपकी जो हड़ी है वो expose हो जाती है और आपस में ट treatment के थुरू आप इसको heal कर सकते हैं और exercise करके meniscus injury की exercises से उन पर focus करके आप जो एक कट-कट की आवाज से, pain से, सीडिया चड़ने में, बैठने में, उकड़ू बैठने में या meniscus injury में आपको locking जैसा feel होता है तो आप उससे भी आपको relief मिल सकता है, चौथा कारण है cartilage damage, cartilage damage के वज़े से भी आपके घुटने से कट-कट की आवाज आ सकती है, cartilage आपके femur, tibia और आपके पटेला bone पे आपकी हड़ी पे एक covering होता है जो एक smooth moment करने में help करता है, आपके घुटने में smoothly glide कर पाते हैं, just because of the cartilage, तो कई बड़ अगर आपके cartilage damage हो गया है, तो आपकी हड़ीया आपस में टकराने लग जाती हैं, और उसके वज़े से भी आपको popping और ये कृपाइटस और ये कट-कट की आवाज आपको महसूस होती है, बार-बार cartilage damage की वज़े से आपका जो joint है, उदर loose bodies बन जाती हैं, उसके कारण भी आपको कट-कट की आवाज आ सकती है, इसी कारण को हम Contro Malaysia Patela कहते हैं, जिसके अलग-अलग grades है, तो इस condition में भी अगर cartilage damage low grade का है, कम grade का है, तो आप physiotherapy और PRP treatment के सहारे आप अपनी इस condition को recover कर सकते हैं, पाचवा कारण है Osteoarthritis, Osteoarthritis एक ऐसा condition है, जो generally age-related condition है, यानि कि आपका degeneration होने लगता है, आपकी knee joint में, आपकी जो हड़ियां है, joint space है, वो reduce होने लगता है, आपकी cartilage damage होने लगती है, आपका जो bone shape है, उसमें भी damage होने लगता है, साथी साथ आपकी meniscus ear damage भी होना है, स्टार्ट कर देता है, यानि कि जो आपका knee joint है और आपका cartilage है, meniscus है, इन सभी में degeneration start होने लग जाता है, osteo arthritis की भी different stages है, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, अलग-अलग stage में, अलग-अलग damage और degeneration बढ़ता जाता है, समय के साथ, और इसकी वज़े से भी आपकी हड़ियां आपस में टकराने लगती है, आपको squat करने में, उकुडू बैठने में, क्रॉस लेक करने में दिक्कत आ सकती है, और आपकी meniscus और हड़ी की damage की वज़े से यह जो cut cut की आवाज आती है, आप इसको physiotherapy rehabilitation exercises के थूरू आप इसको recover कर सकते हैं, किस grade का joint space reduce है, joint space loss है, किस level का damage है, यह जानने के लिए आप x-ray करवा सकते हैं, degeneration के कारण, तो आप एक APN lateral view का x-ray करा सकते हैं, और आगर आपको साथी साथ, हड़ी की health के साथी साथ, जो अधर की soft tissues हैं, उनकी भी आपको health के बारे में जाना है, जैसे कि आपकी ligament हो गए, इनके बारे में भी पाता करना है, तो आप MRI scan भी ले सकते हैं, आपने गुठने का, तो रेगुलर exercise करते रहें, और अपने physician से और अपने physiotherapist से ज़रूर कंसल्ट करें इस condition में, दूसरा condition है, rheumatoid arthritis, rheumatoid arthritis में भी आपके small joints पे पहले impact आता है, या नहीं कि आपकी हाथ क्यों लिया, जब सुबह आप सोके उड़ते हैं, तो आपको अकड़न movements में pain, discomfort फील होता है, आपके small joints से उसमें swelling रहता है, inflammation रहता है, जिसके वज़े से आपको एक अकड़न and movement में discomfort आता है, गाउट और rheumatoid दोनों ही condition हैं, एक ऐसे हैं, जो आपके small joints से start होते हैं, और धीरे धीरे आपके बड़े joints पे, आपके knee पे, आपके hip joints पे, आपके spine पे, इन सब पे impact आलते हैं, तो rheumatoid arthritis गाउट को पता लगाने के लिए, आप जोए, uric acid blood test भी करा सकते हैं, और rheumatoid arthritis के ल इन सबी कारणों में से अगर आपको लगता है कि कोई भी कारण या कोई भी symptom आपके condition से match कर रहा है, ऐसा आपको भी मैसूस हो रहा है, ऐसी तकलीफ आपको भी हो रही है, तो आप अपनी x-ray और अपनी MRI हमें WhatsApp कर सकते हैं, अपनी reports हमें share कर सकते हैं, और हम आपको सही सला द करने के लिए आपको जो है नी को बेंड करना है, लेक्स को अप्ड़क करके रखना है, यह तो की पिर हील टोगेदर, हील को दोनों हील को एक उसरे से प्रेस करना है, साथ ही साथ आपको ग्लूट्स की जो मसल से स्कॉंदर स्पीस करते हैं, हील को साथ में प्रेस करते हैं, 20 second hold करना है आपको इस exercise को, 20 second hold and 8 repetition of this exercise relax so, quarts-biased SLR करने के लिए आपको सिधा लेटना है पंजे कोगी दरफ खिशते वे नी को लोग करते वे पैर को सिधा-सिधा उपर उठाना है इस position में आपको hold करना है 20 seconds आप इस exercise को 1 kg एंकल बेट के साथ भी कॉंटिन्यू कर सकते हैं so, 20 second hold, 8 reps of quarts-biased SLR with 1 kg एंकल बेट, you can also continue again make sure आपका जो लेखे वापड़्टेटेट रहें और आपके बोड़ी की साथ लाहीं में मेंटेइन रहें आजे relax multi-angle wall setup करने के लिए आपको medium resistance का एक band पहनना है हाथ को दिवार पे रखते वे slide करते वे आपको 45 degree के अंगल पे hold करना है hold band को बाहर की तुरफ पुश करते वे shoulder with legs apart maintain करते वे आपको hold करना है इस position पे 15 to 20 second band को बाहर पुश करते वे resistance को maintain करते वे 20 seconds के बाद आपको एक और डिग्री नीचे आना है 60 degree के आसपास आना है आपको और 15 to 20 second again hold करना है band को बाहर पुश करते वे आपके जो upper back है आपकी जो lower back है आपका जो overall back है वो wall से supported रहेगा और और फिर slide करके वापस आना है अगेन इसी तरीके से आपको इसके 8 reps परफॉर्म करना है आठ बार करना है आपको यह exercise वाल शेट अप बैंड़ेड एक 45 डिग्री एंगल पर और एक अप्रोक 60 डिग्री एंगल पर प्राइडर का शेडर से लोग प्राव भी कर एके सकाथ झाल से लोगो पर आपको नहात शापका घुट करोगा यह exercise बासी का झाल कתो जब । बास्दू Davis also supports first रहेवँ कि पकार्म पर प्राव एक है परोगो प्시से भी है दाने को속 मोगरा का तरूल झाल झाल